Hello everyone, welcome back to my channel. So invertebrates की वीडियो को कंटिन्यू करते हुए हम आज एक नया टॉपिक स्टडी करेंगे, that is the social organisation in honey bee. So कई स्पीसीज़ जो है इंसेक्ट्स की, लाइक आंट्स हैं, Honey bees हैं, टर्माइट्स हैं, वास्प हैं, वो एक वेल डेवलप्ड सोशल ऑर्गेनाइजेशन जो है उनका एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है। एक सोशल ऑर्गेनाइजेशन जो है उनके अंदर प्रेजेंट जो है वो होता है। और इन ग्रुप्स के अंदर या कॉलोनीज़ के अंदर जो है वो एक स्ट्रक्चर पाया जाता है हर एक मेंबर का, जो कि अडेप्ट होते हैं एक पर्टिकुलर टास्क को अकम्प्लिश करने के लिए या फिर उसे कंप्लीट करने के लिए। सो, ऐसे इंसेक्ट्स जो कि एक हाईली ऑर्गेनाइज सोसाइटी में रहते हैं उन्हें हम सोशल इंसेक्ट्स जो है वो कहते हैं। हर जो एक मेंबर है वो अपना एक दिया हुआ टास्क जो है वो कंप्लीट करता है या उसे परफॉर्म करता है, और वो भी अपने इंस्टिंक्टिव कैरेक्टर के बेस पर जो कि उन्हें हेरिडेटरी जो है वो मिलता है। Instinctive character that is by birth जो है वो होता है, उन्हें एक्वायर करने की ज़रूरत जो है वो नहीं होती। एंड देयरफॉर इंसेक्ट मेंबर जो है वो बहुत ही अनेबल होते हैं कि वो अपना कोई काम छोड़ के दूसरा काम जो है वो कर सके। उनमें जो ये पॉइंट जो है वो हेरिडिटरी जो है वो होता है। अब कुछ ऐसे एक्सेप्शंस भी देखे गए हैं, जैसे कि कुछ सोशल इंसेक्ट्स हैं जो कि थोड़ी बहुत चीज़ें जो है वो सीख भी सकते हैं, जिससे कि वो नए टास्क जो है वो कंप्लीट कर पाएँ। जैसे कि अगर हम Honey bees की बात करें तो उन्हें जो है वो आ, सिखाया जा सकता है to recognise the perfume and the colour of the different flowers, कि कैसे जो है उनको पहचाना जाए। या फिर it can also be made to establish a new pathway for flying to a relocated bee hive, that is एक बी हाइव के पास में कैसे जो है दोबारा एक पाथवे बनाकर जाना है वो भी ये सीख सकती हैं। कुछ एक्सेप्शंस जो है हम कह सकते हैं इन केसेस में होते हैं। सो, अब हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन की, classification of the honey bees. तो फाइलम की अगर हम बात करें, जो फाइलम जो है Honey bees का वो आर्थ्रोपोडा होता है। आर्थ्रोपोडा के कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं, जैसे कि बॉडी जो होती है वो बायलेटरली सिमेट्रिकल होती है, इलोंगेटेड होती है और सेगमेंटेड भी होती है। एक थिक हार्ड चिटिनस एक्सोस्केलेटन जो है वो बॉडी को कवर करके रखता है। और टिपिकली अगर हम ईच बॉडी सेगमेंट की बात करें तो उनके पास जो है एक पेयर जो है वो जॉइंटेड अपेंडेजेस का वो प्रेजेंट होता है। सब फाइलम की अगर हम बात करें that is Mandibulata, तो बॉडी जो होती है इनके अंदर डिवाइडेड होती है सिफेलोथोरेक्स में और एक एब्डोमन में।
वन या फिर दो पेयर्स जो है एंटीने इनमें पाए जाते हैं और थ्री और more pairs of walking legs जो है वो भी इनमें प्रेजेंट होती है। Class Insecta. So Insecta class के जो है कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है, that is ये टेरेस्ट्रियल या फिर एरियल इंसेक्ट्स हो सकते हैं, कुछ एक्वेटिक भी होते हैं। बॉडी जो होती है वो हेड थोरेक्स एब्डोमेन में डिवाइडेड होती है। थोरेक्स जो है उसमें आइडियली जो है वो तीन पेयर्स जो है वो लेग्स होते हैं, दो पेयर्स जो है वो विंग्स भी देखने को हमें मिलती है। ऑर्डर की अगर हम बात करें तो हाइमेनोप्टेरा ऑर्डर जो है वो होता है। इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जैसे कि माउथ पार्ट्स जो होते हैं वो या तो च्यूइंग और च्यूइंग और लैपिंग दोनों टाइप के जो है वो पाए जाते हैं। दो पेयर जो है ट्रांसपेरेंट मेम्ब्रेनस विंग्स जो है इनमें मिलते हैं जो कि फुली जो है वो कवर नहीं करते एब्डोमेन को। और फ्लाइट के टाइम पर जो है दो पेयर्स ऑफ विंग्स जो है वो जॉइन होकर जो है एक तरीके से एक यूनिट की तरह जो है वो एक्ट करते हैं। Then हमारा जीनस आता है that is Apis and the species is Dorsata. Family जो है ये एपिडे से बिलोंग करती है। सो बेसिक इंट्रोडक्शन की या फिर हैबिट और हैबिटेट की अगर हम बात करें तो अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी थाउजेंड स्पीसीज जो है Honey Bee की वर्ल्ड वाइड और यूनिवर्सली हमें देखने को मिलती हैं। कुछ स्पीसीज़ जैसे कि जिनके कॉमन नेम भी हैं, जैसे कि एपिस डोरसेटा का rock bee, Apis mellifera, Apis florea का लिटिल बी और Apis indica that is the Indian bee, that is जो कि हमें इंडिया में मोस्टली जो है वो देखने को मिलती है। एपिस मेलीफेरा भी एक इंपॉर्टेंट हो जाती है कल्चर के लिए, that is Apiculture. और culture of honey is bee is called apiculture और एपिस मेलीफेरा जो है उसे यूरोपियन बी जो है वो कहा जाता है। सो हम कह सकते हैं कि Honey Bee जो है वो एक तरीके का सोशल इंसेक्ट है। डिवीजन ऑफ लेबर इनमें प्रेजेंट होता है, that is जो the work जो है इनका वो एक दूसरे में जो है वो डिवाइडेड रहता है कि किसे कौन सा काम करना है। Honey Bee जो है वो एक तरीके की सोसाइटी और कॉलोनी जो है बनाती हैं। कुछ स्पीसीज़ हैं Honey Bee की जो कि सिंगल फॉर्म में रहती हैं और कुछ ऐसी हैं जो कि एक हाइपर सोशलिज्म जो है वो शो करती है, that is एक हम कह सकते हैं कि एक्सेस सोसाइटी फॉर्मेशन जो है वो शो करती हैं, that is बहुत सारी बीज जो है वो एक कॉलोनी के अंदर रहती है। हिस्ट्री से रिलेटेड अगर हम कोई बात करें तो Honey Bee से रिलेटेड रिसर्च जो है वो कार्ल वॉन फ्रिश ने की थी। उन्होंने जो है वो टेल विगिंग डांस जो है उनके बारे में बताया था जो कि Honey bees के द्वारा परफॉर्म किया जाता है। टेल विगिंग डांस एक तरीके से अगर हम कहें तो वो Honey Bee के नेविगेशन जो है उसका ही एक फीचर है और कम्युनिकेशन का जो है वो एक पार्ट है। और इनकी इन्हीं रिसर्च के कारण जो है या डिस्कवरी के कारण इन्हें जो है वो नोबेल प्राइज़ जो है वो भी अवार्ड किया गया था 1972 में। पॉलीमॉर्फिज्म जो है वो भी काफ़ी Honey bees के अंदर प्रेजेंट होती हैं क्योंकि इनके अंदर जो है डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स और कास्ट जो है वो प्रेजेंट होती है एक सिंगल स्पीसीज़ के अंदर भी। तो हमें एक वाई हम कह सकते हैं कि wide variety of morphism that is जो है वो देखने को मिलती है।
नाउ अब बात आती है टाइप्स या फिर कास्ट या form of the honey bee की। कितनी फॉर्म्स जो है वो Honey Bee की हमें देखने को मिलती है, कौन सी ऐसे आ, कास्ट है जो कि मिलके एक सोसाइटी का जो है कंस्ट्रक्शन करती है। Honey bee colony is made up of a queen. एक क्वीन होती है जो कि एक फर्टाइल फीमेल होती है जो कि रिप्रोडक्शन की कैपेबल होती है। एक ड्रोन होता है जो कि मेल होता है and thousand of the workers, workers होते हैं जो कि स्टेराइल फीमेल होते हैं, that is जो है ये रिप्रोडक्शन की कैपेबिलिटी जो है वो इनमें प्रेजेंट नहीं होती। So under this social structure honey bee lead a highly developed social life within a colonial hierarchy. तो हम कह सकते हैं कि जो हमारी क्वीन Honey Bee है तो वो एक हायरार्की लेवल में या हम कह सकते हैं कि सबसे ऊपर का जो पार्ट है वो रोल प्ले करती है, उसकी सबसे हाईएस्ट पोजीशन जो है वो होती है। जनरली एक कॉलोनी जो है वो लीव करती है या ज़िंदा रहती है for years of together in the same hive. एक साथ जो है वो काफ़ी सालों तक एक हाइव में रह सकते हैं और हनी कॉम्ब के अंदर भी। बी हाइव अगर हम कहें तो वो एक तरीके का कम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है जो कि वैक्स से बना हुआ होता है। और जब हम एक एवरेज साइज़ की बात करते हैं किसी भी बी हाइव की तो उसमें अबाउट टेन थाउजेंड से लेके और फोर्टी थाउजेंड जो है Honey bees एक टाइम पे एक साथ रह सकती हैं। In each hive present a single queen. Queen जो है वो हमेशा सिंगल ही रहती है, बाकी के जो हमारे वर्कर्स जो हैं उनका ही रोल वहाँ पर हमें देखने को मिलता है। तो अब हम सेपरेट बाय सेपरेट जो है वो हर एक पर्टिकुलर जो है हमारा मेंबर जो होता है कॉलोनी का उसको हम डिस्कस करेंगे। First is the queen, that is जो हमारी फीमेल होती है, सिंगल मोस्ट फीमेल जो कि हमारी होती है, तो ये मदर होती है ओवरऑल कॉलोनी की। ये ओनली और एक सिंगल फर्टाइल फीमेल हमारी होती है। क्वीन जो होती है वो डिप्लॉयड फॉर्म में, that is two N form के अंदर जो है वो ये प्रेजेंट होती है। तो क्वीन का जो फंक्शन है वो केवल एग प्रोडक्शन का ही होता है हाइव के अंदर। अब दो तरीके की एग्स जो हैं वो कोई भी एक क्वीन जो है वो प्रोड्यूस करती है। पहले हैं हमारे unfertilised egg and then the fertilised egg. तो अनफर्टिलाइज्ड एग की अगर हम बात करें तो अनफर्टिलाइज्ड एग जो है उससे जो है वो हमारे क्या बनते हैं, ड्रोन बनते हैं, that is the male counterpart of the queen. तो फॉर्मेशन ऑफ the drone जो कि हैप्लोइड मेल होता है, that is N in number, और वो अनफर्टिलाइज्ड एग से ही बनता है। तो ये जो प्रोसेस होती है उसे हम पार्थेनोजेनेसिस भी कहते हैं। Then हम बात करते हैं फर्टिलाइज्ड एग की। तो formation of females take place fertilise egg. तो हम कह सकते हैं कि फर्टिलाइज एग से हमारी फीमेल्स बनती है, अनफर्टिलाइज एग से हमारा मेल बनता है, that is the drone. फिर एग जो है वो लार्वा में कन्वर्ट होता है। लार्वा जो होते हैं अब एक स्पेशल टाइप का फूड होता है जिसे कि हम रॉयल जेली कहते हैं, उन पर फीड करते हैं। तो जेली जो होती है हम कहें तो वो एक कम्प्लेक्स है हनी का, पोलन ग्रेन्स उसमें होते हैं, विटामिन्स होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं, सलाइवरी ग्लैंड्स का सिक्रेशन उनके अंदर मिलता है और सलाइवरी ग्लैंड का सिक्रेशन बेसिकली वो क्वीन का ही होता है। और ये जो है लार्वा जो है बाद में क्वीन प्रोड्यूस करते हैं।
अनदर केस अगर हम लार्वा के देखें तो वो जो है सिंपल फूड फीड करते हैं और जो है उनसे जो है वो स्टीराइल फीमेल बनती है। तो मेन बात ये है फर्टिलाइज एग से दो तरीके की कैटेगरी जो है निकल कर आती है। पहली वो जो कि रॉयल जेली पर फीड करते हैं, वो फर्टाइल फीमेल में कन्वर्ट होंगे, that is वो क्वीन बनाएंगे, एंड रेस्ट जो है हमारे वो कि फीड करेंगे सिंपल फूड पर और वो स्टीराइल फीमेल्स जो है उनका डेवलपमेंट करेंगे। क्वीन जो है वो 1500 से लेके 2000 तक की एग्स जो है एक दिन में प्रोड्यूस कर सकती है। सिंगल क्वीन जो है वो हमारे हाइव में प्रेजेंट होती है। क्वीन की जो साइज होती है वो काफ़ी बड़ी होती है और उसकी एब्डोमन जो होती है वो भी लार्ज होता है और पॉइंटेड होता है। नाउ अब बात आती है हमारे वर्कर्स की। वर्कर्स की अगर हम बात करें तो ये स्टेराइल फीमेल होती है, that is reproduction की कैपेसिटी इनमें नहीं होती और four fifteen to forty five M M N की लेंथ होती है। ये भी डिप्लॉयड नेचर के होते हैं लेकिन स्टेराइल होते हैं। रिप्रोडक्शन ऑर्गन्स इनमें एब्सेंट होते हैं। बॉडी जो होती है वो तीन पार्ट्स सेम हेड, थोरेक्स और एब्डोमन में डिवाइडेड होती है। वर्कर्स का जो डेवलपमेंट है वो ट्वेंटी वन डेज़ में कंप्लीट हो जाता है और हाईएस्ट नंबर ऑफ वर्कर्स जो होते हैं वो कॉलोनी में प्रेजेंट होते हैं क्योंकि आ, हमारी क्वीन जो होती है वो तो सिंगल होती है, तो रेस्ट हमारे मेजोरिटी जो होते हैं वो वर्कर्स जो है वही होते हैं। इनके फंक्शंस अगर हम बात करें तो क्या-क्या होते हैं, तो प्रोटेक्शन जो है कॉलोनी की ये करते हैं, पोलन ग्रेन्स को कलेक्ट करके लाना, न्यूट्रिशन का जो है अरेंजमेंट करना, that is जो हमारे रेस्ट जो हमारी बनने वाली है, अगर हम बात करें जो फीमेल है that is the queen है और द नॉर्मल वर्कर्स जो है तो उनका न्यूट्रिशन की केयरिंग जो है वो भी इन्हीं पर डिपेंड रहती है। हाइव का फॉर्मेशन करना and protection and provide food to the queen and the larva. Sting और वैक्स ग्लैंड्स जो होते हैं वो वर्कर्स में प्रेजेंट होते हैं। Okay, on the basis of their functions workers जो होते हैं अब वो भी बहुत सारे टाइप्स के हमें देखने को मिलते हैं। जैसे कि अगर हम कुछ ऐसे वर्कर्स हैं जो कि आउटडोर की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, बाहर का जितना भी काम है। कुछ ऐसे होते हैं जो कि इंडोर के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो आउटडोर एक्टिविटीज़ के लिए जैसे कि collection of pollen grains, plant material का कोई कलेक्शन करना, फूड मटेरियल का कलेक्शन करना, और इंडोर के लिए होते हैं जैसे कि नर्सरी वर्कर्स होते हैं जो कि क्वीन का और अदर डेवलपमेंटल स्टेजेस के जो जैसे कि हमारे लार्वा है उनका जो है प्रोटेक्शन वो करते हैं, उनकी टेक केयर करते हैं। बिल्डर वर्कर्स हैं जो कि हाइव के फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। रिपेयर वर्कर्स हैं जो कि हाइव अगर मान लो ब्रेक डाउन हो जाता है due to any natural calamity तो उसको रिपेयर करने का काम करते हैं। क्लीनर्स हैं जो कि हाइव की क्लीनिंग करते हैं। फैनर वर्कर्स होते हैं और गार्ड वर्कर्स भी होते हैं। अब हम बात करते हैं ड्रोन की, जो कि एक हैप्लोइड मेल होता है। अनफर्टिलाइज्ड एग से जो है इसका प्रोडक्शन जो है वो होता है।
तो ये जो होते हैं वो काफ़ी लो नंबर में हाइव में प्रेजेंट होते हैं। रिप्रोडक्शन कैपेसिटी इनमें भी प्रेजेंट होती है। हैप्लॉइड होते हैं क्योंकि जो है वो पार्थेनोजेनेसिस से और अनफर्टिलाइज एग से ही बने हुए होते हैं। इनका जो डेवलपमेंट है वो ट्वेंटी फोर डेज़ में कंप्लीट होता है और इनका जो फॉर्मेशन है वो स्वामिंग जो है उनसे पहले जो है वो होता है। इनके फ़ंक्शंस की अगर हम बात करें तो एग्स का फर्टिलाइजेशन ये करते हैं, वैक्स और स्टिंग ग्लैंड्स जो होती हैं वो ड्रोन के अंदर एब्सेंट होती है। तो अगर हम ओवरऑल Lifecycle की अगर हम बात करें Honey Bee की, वो कुछ इस प्रकार है। सो, जैसा कि हम डायग्राम में देख पा रहे हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल हमारी जो है वो Lifecycle स्टार्ट होती है क्वीन से। क्वीन जो है एग का प्रोडक्शन करती है। Okay, as a result fertilised और अनफर्टिलाइज्ड एग दो तरीके के हमें देखने को मिलते हैं। अनफर्टिलाइज्ड एग जो है उनकी पार्थेनोजेनेसिस से जो है वो ड्रोन या फिर हम कहें हैप्लोइड मेल जो है उनका फॉर्मेशन होता है। हैप्लोइड मेल या ड्रोन जो है फिर एग्स का फर्टिलाइजेशन करते हैं, जिनके कारण फर्टिलाइज्ड एग्स जो हैं वो हमारे प्रिपेयर होते हैं। फर्टिलाइज्ड एग जो है फिर लार्वा में कन्वर्ट होते हैं। अब लार्वा भी दो तरीके की कंडीशन में रहते हैं, that is जो सिंपल फूड खाते हैं और एक जो रॉयल जेली पे फीड करते हैं। तो सिंपल फूड खाने वाले जो हैं वो स्टीराइल फीमेल या वर्कर में कन्वर्ट हो जाते हैं और जो रॉयल जेली पर फीड करते हैं वो प्यूपा जो है वो क्वीन पर, क्वीन में कन्वर्ट हो जाते हैं। सो Lifecycle की अगर हम बात करें तो क्वीन जो है वो एग लेइंग जो है वो स्टार्ट कर देती है आफ्टर the mating. तो क्वीन जो है वो रेगुलेट कर सकती है इस प्रोसेस को, ओके, फर्टिलाइजेशन को, और इसको स्टॉप भी जो है वो अपने आप ही करती है। मेल चैम्बर की अगर हम बात करें या जिन्हें ड्रोन सेल्स भी कहा जाता है, वो अपने वहाँ अनफर्टिलाइज एग्स जो है वो ले करती है। And in workers queen cells it lays fertilize egg. तो वर्कर के जो सेल्स होते हैं वहाँ पर क्वीन जो है वो फर्टिलाइज एग भी ले करती है। Workers and queen develop from the diploid fertilize egg, लेकिन मेल जो होता है वो जो है वो डेवलप होता है by parthenogenesis from the unfertilized egg. During the breeding season and the availability of sufficient nectar a queen lays about 1500 to 2000 egg per day. लेकिन जब, जब हम बात करें कि फेवरेबल कंडीशंस होती हैं, अच्छे से जो है नेक्टर मिल पा रहा है, ब्रीडिंग सीजन है, तो वो एग क्वीन की जो कैपेसिटी है वो इतनी होती है। 3 डेज़ ऑफ एग लेइंग के बाद जो है हैचिंग जो है वो स्टार्ट होती है और वॉर्म लाइक लार्वा जो है या ग्रब्स जिन्हें हम कहें वो एग्स में से एमर्ज होकर आते हैं। So during the first 2 days सारे जो हमारे लार्वा होते हैं वो एक स्पेशल फूड या रॉयल जेली पर फीड करते हैं, लेकिन 2 दिन के बाद जो है लार्वा जो है वो सिंपल फूड पर फीड करने लग जाते हैं और कन्वर्ट हो जाते हैं प्यूपा पे। मोल्टिंग की जो एक प्रोसेस होती है उसके थ्रू प्यूपा जो होता है अब हमारे सेल के अंदर वो है एक तरीके से स्पिन करता है अपने आप को, एक थिन कोकून जो है सिल्क थ्रेड का अपने चारों ओर जो है वो बना लेता है और फिर वो अंडर को हो जाता है मेटामॉर्फोसिस, that is metamorphosis जो एक प्रोसेस है उसमें वो चला जाता है। और उसके बाद जो है एक लिम्बलेस विंगलेस एक ब्लाइंड ग्रब जो है वो चेंज हो जाता है एक फुली डेवलप Honey Bee के अंदर विद वेल डेवलप्ड विंग्स उसके होते हैं।
लेग्स होती हैं, आइज़ भी होती हैं। अलोंग विद that बहुत सारी हेक्सागोनल सेल्स जो हैं वो बी हाइव के अंदर प्रेजेंट होती है। तो बी हाइव का जो फॉर्मेशन है वो वैक्स के सिक्रेशन से होता है, जो कि वैक्स ग्लैंड्स जो होते हैं वर्कर्स के वहाँ से सिक्रेट होता है। वर्कर्स हैं, क्वींस हैं, ड्रोन्स जो है और Lifecycle जो है एंड डेवलपमेंट कंप्लीट होता है वो डिफरेंट हेक्सागोनल सेल्स होते हैं हाइव के उनके अंदर। तो ये हेक्सागोनल सेल्स हैं हाइव के। वर्कर का हाई सेल जो है वो अलग होता है, क्वीन जो है उसका अलग होता है, ड्रोन जो है उसका सेपरेट होता है। तो अगर हम बी हाइव के स्ट्रक्चर के अंदर इन सेल्स के टाइप देखें, कितने टाइप्स के सेल्स जो है हमें देखने को मिलती हैं, उनमें सबसे पहले हमारी आती है स्टोरेज सेल्स। तो वो पाँच एम एम वाइड होती है और वो अपर रीजन में जो है हाइव के उसमें प्रेजेंट होती है और इनके अंदर जो है हनी और जो पोलन्स है वो स्टोर जो है वो रहते हैं। नेक्स्ट हमारी आती हैं ब्रूड सेल्स। तो ये सेल्स जो होती हैं वो बी हाइव के सेंटर में लोकेटेड होती हैं। ओके, एंड लोअर रीजन्स जो हमारे हाइव के हैं वहाँ पर प्रेजेंट भी होती हैं। इन्हें जो है वो निम्फ जो है या फिर जो हमारी डेवलपिंग स्टेजेस जो होती हैं वो ऑक्यूपाई करके रखती हैं। थर्ड जो हमारी आती है वो आती है वर्कर सेल्स। तो ये सेल्स जो होती हैं वो भी स्टोरेज सेल्स की तरह ही हैं जिनमें वर्कर्स रहते हैं। ये हाइव के सरफेस पर प्रेजेंट होती है। इनसाइड the hive आपके जो है वर्कर्स जो है वो भी रहते, निम्फल वर्कर्स जो है that is जो यंग स्टेजेस के जो वर्कर है अब वो भी यहाँ रहती है। नेक्स्ट वन जो हमारी आती है that is the drone cells. Drone cells जो होती हैं वो सिक्स से सेवन एम एम विड्थ में होती है और ये भी हाइव के सरफेस पर ही प्रेजेंट होती है। इनमें जो है हमारे फर्टाइल मेल्स या फिर ड्रोन्स जो है वो रहते हैं। ड्रोन्स जो होते हैं इनके अंदर ही उनका नर्चर जो है या न्यूट्रिशन जो है वो होता है by the workers. And at last हमारी आती हैं क्वीन सेल्स। ये लार्जेस्ट चैम्बर्स होते हैं हाइव के या फिर ओवल और वेज शेप ये होते हैं। ये जो है लोअर मोस्ट एंड जो हमारे होते हैं हाइव के वहाँ पर जो है वो प्रेजेंट होते हैं। एडल्ट वर्कर्स जो हैं वो या तो fly around the hive, hive के चारों ओर जो है वो फ्लाई करते हैं या फिर swarm on the hive itself, that is एक झुंड बना के जो है वो हाइव पर रहते हैं। और भी काफ़ी प्रोसेसेस हैं जो कि Honey Bee की एक सोशल लाइफ का ही पार्ट है। फर्स्ट है जैसे कि हमारा कम्युनिकेशन। सो कम्युनिकेशन जो है वो सोशल ऑर्गेनाइजेशन को बनाने के लिए काफ़ी ज़रूरी है। जैसे कि जो है इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज जो है वो अलग-अलग फॉर्म्स जो है Honey Bee की उनके बीच में होता रहे। जैसे कि हमारा एक हम बात करें केमिकल कम्युनिकेशन की, that is इसके अंदर जो है वो फेरोमोन्स जो हमारे हैं वो यूज़ में लिए जाते हैं। क्वीन Honey Bee जो है वो फेरोमोन सीक्रेट करती है अपने एक मैंडिबुलर ग्लैंड से। फेरोमोन्स जो होते हैं वो क्वीन के फॉर्मेशन में भी जो है वो रेगुलेशन का काम जो है वो करते हैं। सेकंड जो हमारा फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन है that is via dance, that is एक कम्युनिकेशन प्रोसेस है Honey Bee की। फूड की इंफॉर्मेशन बेसिकली कि डायरेक्शन कितनी दूर पर जो है फूड है या फिर उसके डिस्टेंस क्या है, राइट है लेफ्ट है, जो सोर्स क्या है, दैट इज़ सन के डायरेक्शन में किस तरीके से है, वो जो है वो डांसिंग से जो है वो ये Honey Bees जो है वो प्रोवाइड करती हैं टू डिफरेंट वर्कर्स। ये डांस जो होते हैं वो भी दो टाइप के होते हैं। फर्स्ट जैसे कि हमारा आता है राउंड डांस कि अगर फूड का सोर्स है वो प्रेजेंट है 85 मीटर डिस्टेंस में हाइव से, तो वर्कर्स जो होते हैं वो इस तरीके का डांस जो है वो परफॉर्म करते हैं to communicate with the other workers. और दूसरा जो हमारा है वो है टेल वेगिंग डांस कि अगर फूड सोर्स जो है वो प्रेजेंट है 85 मीटर डिस्टेंस से भी दूर, फिर जो है वो हमारे हाइव के जो वर्कर्स हैं वो क्या परफॉर्म करते हैं, वो ये टेल वेगिंग डांस जो है परफॉर्म करते हैं to provide information to the other workers. तो ये राउंड और टेल वेगिंग डांस जो है इनके स्ट्रक्चर्स हैं। नेक्स्ट जो हमारा आता है that is the temporal division of labour. Social life का ही इनका एक पार्ट है, that is division of labour भी इनमें प्रेजेंट होता है। जैसे कि कुछ वर्कर जैसे कि इंडोर वर्कर्स हैं, आउटडोर वर्कर्स हैं, तो इसे जो है हम टेम्पोरल डिवीजन ऑफ लेबर कहते हैं। वर्कर्स जो होते हैं वो किसी भी टाइप का फंक्शन जो है वो परफॉर्म कर सकते हैं एमरजेंसी कंडीशंस के अंदर, लेकिन नॉर्मल कंडीशंस में टेम्पोरल डिवीजन ऑफ लेबर ही हमें देखने को मिलता है। दैट इज़ जो इंडोर और आउटडोर एक्टिविटीज़ इनके अंदर जो पाई जाती हैं वही हमें देखने को मिलती हैं। Next is the kin selection, that is reproduction capacity जो है वो वर्कर्स में एब्सेंट होती है, क्योंकि वर्कर्स जो होते हैं वो रिप्रोडक्शन कैपेसिटी जो है वो क्वीन की ही प्रमोट करने देते हैं टू मेंटेन सोशल ऑर्गेनाइजेशन और प्रोजेक्ट, जैसे कि सोशल ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बनी रही। एंड एट लास्ट हमारे बेनिफिट्स हैं Honey Bee के, दैट इज़ Honey Bee जो होती है वो एग्रीकल्चर में बहुत ही यूज़फुल होती है बिकॉज वो पोलिनेशन में हेल्प करती है और इनके जो एवोल्यूशनरी स्टडीज़ जो है उनके अंदर भी ये काफ़ी हेल्पफुल जो है वो रहती हैं। सो ये हमारा ओवरऑल टॉपिक है for the social organisation in honey bees. Thanks for watching.